वाँ, ये दिये और रंगोली कितने सुन्दर और अलग हैं। इन दियों को देखकर ऐसे लग रहे हैं कि किसी ने खुद अपने हाथ दे से रंगा होगा। हाँ, विल्कुल सही कहां बच्चों, तुम्हें याद हैं, पिशले साल दिपावली पर हमने भी घर पर ऐसे ही दिये बनाये थे। हाँ, मुझे याद है, सभी के घरों बित बहुत रोशनी थी, दियों और लाल्टेन से। हाँ, हमने खुब सारी मिठाईयां भी खाई, रोमांटिकी मिलाई हुई। हाँ, बिल्कुल, इस त्योहार को रोशनी का त्योहार भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन भगवान श्री राम 14 साल का वनवास पूरा करके आयोध्या वापस लोटे थे। इसी खुशी में आयोध्या की लोगों ने पूरे शहर को दियो की रोशनी से सजाया था, और तभी से हम दिपावली का त्योहार मनाते हैं। ओ, अच्छा अब समझे, हैपी दिवाली दोस्तों, अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे।